हेलो असलाम अलेकिम अब्रीवन कैसे हैं आप अमीद करती हूँ आप अपने घरों में खुश और शादाबाद होंगे यह मैंने आपको जैसे पहले यह बचे का कार्डिगन बनाना सिखाया ओटू-3 साइस का फिर उसके बाद मैंने मैचिंग टोपी बना के अपलोड की अब म इस तरह पूरा सेट हो गया यह मैं ऐसे टाल के रख ऐसे सेट हो गया और यह टोपी हो गयी ओके अब इसके बाद मैं इसके बूटी बनाऊंगी और यह पूरा सेट कंपलीट हो जाएगा अब यह दोनों की वीडियो तो मैं अपलोड कर चुकी हूँ इसकी मैं अब भी साथ साथ बनाते मैंने उसकी रिकॉर्डिंग की है तो मैं करती हूँ और एक बहुत जो मैंने अपनी बहनों को यह कह रही थी कि सम्टाइम आपको यह डिजाइन लाइक होता है और आप और तो थ्री साइज से एकदम से कह देते हो कि यह पांस साल के बचे का कैसे बनेगा तो वह बिहमेंट में बहुत जादा उसके नाप में चेंजिस होती है तो अगर तो डिजाइन छोटा है तो ईजिली बन जाता है अगर कोई बड़े डिजाइन के साहते है तो वह सुम्टाइम उसकी बड़ी इसको कैलकुलेट करना पड़ता है कि आप कहां से करें कैसे ओपर शेप हुए ज़ादा देर नहीं हुई एक डेट साल ही हुआ है तो इन्शाला जिन्दगी रही तो मैं अपनी हर बहन को हर साइज में मुख्तलिफ डिजाइन बनाके अप्लोड करूंगी ताकि उन लोगो चॉइस भी मिले जैसे ओ टू थ्री साइज अगर ये बनाया है तो इसमें ताइम मैं ट्राइ करूंगी कोई और डिजाइन डाल के ताकि उन लोगों को चॉइस भी मिले इसी तरह अप्टू फाइफ सिक्स येर तक मैं मुख्तलिफ डिजाइन बना बना के साथ साथ अप्लोड करती रहूंगी इससे पहले जैसे मैंने बेबी गर्ल का पूरा सेट ब बनाती है तो अब मैंने सोचा कि इसके बाद मैं आप तू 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 त्री येर के गर्ल और बॉय का एक एक सेट बनाती हो सेट से मीन यह है के टोपी और कार्डिगन कूंकि छोटे बचे को तो यह पूरा सेट बीद बूटी अच्छा लगता है जब बच्चा अवेलेबल होते हैं वो ले लेते हैं तो इन्शालला मैं अब अगला जो मेरा होगा वो मैं दो साल से तीन साल के बच्चे के बॉय और गल का अपलोट करूँगी इसके बाद फूर का करूँगी इसी तरह जिस जो मेरा सेट जो होगा वो उसमें मैं बता सकती कि यह इसका आ इतना बनालो वो मैं जूरूर साथ-साथ बताऊंगी, अमीद करती हूँ, आपको मेरी समझ आगी होगी, क्योंकि घर के कामों के साथ-साथ और भी मस्रूफियत होती है, तो जितना मेरे पास टाइम मिलता है, मैं पूरी कोशिश करती हूँ, मैं अपने बेहनों की काम आ अप्लाई कैसे करना है, वो और बात होती है, और कितने स्टिचीज हों के वो बैलंस भी लगे, यह नहीं हो के वो डिजाइन ऐसे हो गए, इस पर बस सरा सा वरकोट करना पड़ता है, तो चले मैं अभी तो यह वीडियो इसकी अपलोड करती हूँ, चले हम इसको बनाना की हूँ, यह देखें, यह मैंने 45 स्टिच लेने के बाद, इसको पैटरन को डालने के बाद, यहां तक यह डिजाइन बनाया है, और यह पिन ने क्यों लगाई है, सेफटी पिन, इसको मैं आपको बाद में बताती हूँ, सब से पहले तो हमने 45 स्टिच डालने हैं, उसके ल लेती हूँ, जैसे, ऐसे मैंने इसको पकड़ा, थोड़ा सा यह एक्स्टर, यह बाद में मैं परोदूँगी, इसको बनाने के बाद, एक जब मेरा स्टिच बन गया, ऐसे, तो, जब मैं दूसरा किया, तो यह दो धागा है, यह, यह मैं इदर ले आई, उपर से, ताकि यह यहां, टाइट हो जए, यह स्ट्रेंथर में आजएए, यह दो स्टिच, अब इसी तरह यह मैं, यह नीडल जो है, यह मैं 4 mm की यूज करती हूँ, जो के मझे लगता है, साइज 8 है, 4, 5, 6, 7, 8, 9, यह देंकि, इस तरह डबल डालने से, यह जो एज है वह थोड़ा सा मोटा आता है, और दागा भी स्ट्रेंथन में होता है, नीचे से, क्योंकि बार बार अगर चीज पहन नी हो, तो स्ट्रेंथन में दागा आता है, इसके मैं 45 स्टिच डाल लेती हूँ, इस तरह, मैंने स्टिच डाल ली है, 45, अब हम पहली स्लाई तो, ऐसे ही बना लेते हैं, एक सीधा, यह मैंने सीधा डाला, एक उल्टा, सादे तरीके से, जैसे एक सीधा, एक उल्टा, जी, यह देखें, एक स्लाई तो मैंने डाल ली है, अब हमने इस बॉर्डर को, यह देखें, मैं यह जो बॉर्डर बनाती हूँ, यह थोड़ा सा, ऐसे छोटा-छोटा होता है, छोटा-छोटा, यह मुझे थोड़ा सा नीट लगता है, और अच्छा लगता है, ताइडी, इसको लिए आप हम अगली स्लाईस में यह करेंगे, कि यह जो उल्टा आ रहा है हमारा, उल्टा, इसको ऐसे बनाएंगे, पीछे से, यह जो सीधा है, यह भी हम पीछे से बनाएंगे, फिर धागा आगे, यह जो उल्टा है, यह उल्टा ऐसे नहीं बनाएंगे, इसको ऐसे पीछे से बनाएंगे फिर उल्टा है फिर उल्टा है इसी तरह ये हम सारा बॉर्डर बना लेंगे पीछे से और इदर जब आएगा टॉंक साइड पे भी इसी तरह जो सीधा है वो भी पीछे से बनाना है जो उल्टा है वो भी पीछे से बनाना है जी ये मैंने border बना लिया है इतना इसकी कितनी ये कितनी length का हो गया है ये तकरीबन एक इंच से थोड़ा सा यहां कसी आप देखो एक इंच से थोड़ा सा ज्यादा है या आप ये अपनी choice आप जितना भी बनाना चाहूँ अब अगली बारी design की है और एक बाद जब आप ये border बनाने लगए तो आप ये कोशिश करना कि पहले stitch के बाद ये wrong वाला stitch हो फिर right हो फिर wrong हो उसकी reason क्या है जब हम ये design डालेंगे ये देखें तो ये हर ये straight वाले के साथ साथ ये डलेगा तो इस तरह ये nice लगेगा ओके ये देखें अगर आपने ये ख्याल ना ही किया होता तो ये वाली ये जो design है इससे शुरू होना था ठीक तो वह भी लगना था लेकिन इतना clean नहीं लगना था थोड़ा सा मैसब लगना था ओके इसमें confuse होने वाली बात नहीं है बस अब ये कीजिएगा कि जो right side है उसमें पहले वाला end वाला stitch के साथ एक उल्टे वाला stitch आए ओके जब भी आप border बनाओ फिर right ये border ये design जो है तीन एक तीन एक पर पढ़ता है तीन एक चार multiple of four पर बनता है ठीक और ये 6 line ओं पर complete होता है लेकिन मैंने दोनों side से दो दो लिये होए तीन तीन नहीं लिये ये ये मैंने दो उठाए है अगला सीधा होगा फिर मैं तीन उल्टे बनाओंगी एक दो तीन धागा पीछे एक सीधा तीन उल्टे एक सीधा तीन उल्टे एक सीधा इसी तरह ये मैं एंड तक बनाती हूँ ये पूरी स्लाई इसी तरह चल ली है जी देखें मैं एंड पर आगी हूँ तीन उल्टे एक सीधा फिर एंड पर फिर मेरे पास दो बचे हैं दो ही फ्रंट पे थे दो ही इस साइड पे 30, अब उल्टी स्लाइड मैंने ऐसे ही डालनी है जो सीधे हैं वो मैं सीधे डालूंगी, जो उल्टे आ रहे हैं वो मैं उल्टे डालूंगी यह देखें, यह मेरा सीधा आ रहा है, इसको मैं सीधा बनाऊंगी फिर ये एक उल्टा आ रहा है इसको मैं उल्टा बना लूँगी फिर तीन मेरे पास सीधे हैं वान टू थरी क्योंकि जो इस साइड पर उल्टे थे वो इदर आके सीधे हो गए फिर एक उल्टा इसी तरह ये मैं पूरी सलाई कंप्लीट करती हूँ है और यह मैं स 17 करेंगे यह जैन के लिए यह मैं दो सिलाई यह ड़न के इस पैटन के 22 एड़ र्चार यह ऐसा करेंगे को आलके यह और प्रदा कौसरे के यह जो मैं एशी बना लूंगी जो मैंने जीना है ऊड़क हमने थ्री बनाने है यह कैसे मैंने बनाया छोड़ा नहीं फिर धागा आगे किया फिर एक और बना लिया ठीक फिर अगले तीन उल्टे वैसे ही डलेंगे रो फिर ऐसे ही यह जो एक है मेरा सीधा इसको मैंने बनाया फिर आगे किया फिर हो गए इस तरह यह एक के तीन हो गए ओके फिर यह तीन रोंग वैसे ही बनेंगे उल्टे वाले फिर सीधे में इसी तरह इस पैटर्ण को तीन तो जो उल्टे है वो मैं उल्टे बनाऊंगी वो जो सीधा है वो उसके मैं एक के ऐसे तीन कर लूँगी आगे करूँगी फिर ऐसे तीन कर लूँगी ओके यह पूरी स्लाई मैं ऐसे कम्प्लीट करूँगी यह मैं बनाते बनाते एंड पे आ गई हूँ अब इसी तरह य एक के मैं तीन किये और जो मेरे पास remaining two थे वह उल्टे बनेंगे अब उल्टी साइड उल्टी साइड पर उसी तरह यह third slide complete हुई अब fourth slide वह उसी तरह बनानी है जो wrong आ रहे हैं वह wrong जो उल्टे हो रहे हैं उल्टे सीधे सीधे यह मेरा पहला एक सीधा है ठीक फिर जो तीन बन आना है one two three okay अब दागा पीछे और यह तीन सीधे फिर जो तीन एक का तीन किये थे यह उल्टे तीन सीधे यह पूरी slide इसी तरह मुझे complete करनी है ठीक यह पूरी आप इसी तरह कंप्लीट करनी है अब यह तीन उल्टे तीन सीधे तीन उल्टे करके यह पूरी slide complete कर जी यह मेरी four slide complete होगी है ठीक अब फिपth slide जो पैटन की पैटन six slide में पढ़ता है यह वाला तो मैं ऐसे बनाके अब यह जो तीन बनाए थे हैं इनको कम भी तो करना है ना हमने वनना यह तो बहुत फैलते बढ़ता चले जाएंगे अब यह वाला जो एक है मैं इसके साथ बंद कर दूंगी यह middle वाला वैसे ही रहेगा और यह मैं इसके साथ बंद कर दूंगी वह कैसे यह इन दो को मैं कठा बना लिया middle को मैंने ऐसे ही बना लिया और यह इसके साथ इसको पहले हम ऐसे सीधा करने के बाद पीछे से इसके साथ बना लेंगे ऐसे फिर धगा गए यह एक उल्टा हो जाएगा अब फिर यह देखे यह जो तीन बनाए थे ना हमने तीन एक के तीन किये थे यह वाला इसके साथ बनेगा यह वैसे ही बना लूँगी मिडल का और यह इसके साथ बन्द हो जाएगा इस तरह फिर दो दो बन्द होके एक का जो तीन किया था वो तीन का फिर एक रहे जाएगा ओके यह ऐसे अभी इल्टान्ग फिर यह इन दोनों को कठे बन करूँगी यह ऐसे ही बनाऊंगी और इसको इसके साथ बन करूँगी एक उल्टा इसी तरह यह मैँ पूरी सलाई कंप्लीट कर लूँगी यह सारी इसी तरह कंप्लीट हो जाएगी ओके मैंने सारी complete कर लिए अब जो six light हमारी start होगी वो भी ऐसे ही जो उल्टे हैं वो उल्टे बनाऊँगी जो सीधे हैं वो मैं सीधे बनाऊँगी कैसे ये तीन दो मेरे उल्टे आ रहे हैं one and two उल्टे आ रहे sorry three अब ये एक सीधा है ये सीधा बनेगा फिर three फिर wrong है उल्टे हैं इसी तरह ये slide complete होगी यानि के ये six slide पर पढ़ता है पहले तीन slide पर तो जो design होता है जो उल्ट वाली तीन slide हैं वो उसी तरह repeat होता है जो सीधे होते हैं वो सीधे बनाते हैं जो उल्टे होते हैं उल्टे बनाते हैं और ये मैं यहां तक complete करती हूँ जी ये मेरा one time design complete हो गया ये देखें ये design इसको हो रहा है इस पर follow कर रहा है यही बात बस मैंने कहना चाहरी थी इस तरह ये ना neat लगेगा यहां पर अगर ये design यहां पर शुरू हो जाता तो बुरा नहीं लगता लेकि ये balance नहीं लगना था न तो अब फिर से हमने दुबारा repeat करना पैटन उसी तरह पहले step से पहले slide क्या थी हमने ये दो तो मैंने उल्टे बना लिये थे एक सीधा फिर तीन उल्टे एक सीधा बस आप ये खिया रखें कि ये जो तीन है न अब इनका ये middle बाला तो सीधा रहेगा एक इसका और इसका मिलकर ये तीन उल्टे हो जाँगे ऐकि बस ये आपने खिया रखना है अब ये थ्री उल्टे उसी तरह ये और ये middle वगा सीधा फिर एक ये उल्टा फिर ये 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 सारी स्लाई इसी तरह complete करने के बाद जो wrong side है उसी तरह जो उल्टे हैं वो melted बनाऊँगी जो सीध़े हैं, वो सीध़े बनाओगी, ये मैंने, जो pattern को repeat कर रही हूँ, उसकी 2 सलाइया, डाल रही है, अब तीसरी सलाइ पे हमने, क्या करना होता है, कि ये मेरे पास, ये 2 तो मैंने उल्टे बना लिये, ये जो सीधा होता है, तीन उल्टे एक सिधा किया है न जो सीदे को फिर मैंने 3 करना होता है, ऐसे ओकी, तीन उल्टे वैसे ही बना लूँगी फिर ये जो सीदा है मेरा, उसको ऐसे करूँगी और धागा आगे, फिर देख के 3 इसी तरह ये मैं रेपीट करूँगी, पूरा यहां और जो wrong sly है, वो जो सीधे हैं, वो में सीधे डालूँगी, जो उल्टे हैं, वो मैं उसी तरह उल्टे डालूँगी, जैसे मैंने आपको ये बनाते हुए सिखाया, ये जो हम pattern को repeat करें हैं, उसकी मैंने four sly डाल ले हैं, अब वो fifth sly हमने कैसे डाल ले हैं, जैसे मैंने आपक के बंद कर दिया मीडल वाला ऐसे ही बन गया और ये मैंने सीधा करने के बाद इसके साथ ये फिर ऐसे आप दो कोगठे मीडल वाला ऐसे ही ये इसके साथ दागा गए ये एक उल्टा फिर दागा पीछे ये ये बहुत इजी पैटर्न है मेरे खाल में हर कोई ही इसको बना सकता है चले इसी तरह ये मैं पूरी स्लाई कंप्लीट करने के बाद ये रॉंग साथ भी उसी तरह बनाऊंगी जो और उग्लिटे हैं वो मैं इल्टे बनाऊंगी जो सीधे बनाऊंगी तो ये मारा टू टाइम डिजाइन पैटर्न ये मैंने इसी तरह जब मेरा वान टू टाइम डिजाइन के शुरू थर्ड टाम शुरू होने लगा तो मैंने यहां पे से एक स्टिच बढ़ा लिया दोनों साइडों में से इसमें ये कि फिर जैसे जैसे आप ये पजामा ट्रॉजल बन रहा है तो ऊपर से बच्चों की प जे देखें वान टू थ्री फूर ये एक जो है न डॉट ये दो स्लाईयों को होता है ये डाला एक दफ़ा इदर स्लाई गई इदर आई एक डॉट बन गया फिर इदर इदर दो फिर इदर ये फोर डॉट जब बने मेरे चार यानि कि आध दो चार छे आट स्लाईया होई उसके बाद मैंने जब एक स्टिच और बढ़ा लिया, ठीक, वो तो स्टिच बढ़के एक दो सलाइआ ऐसे इसमें पढ़गी, फिर उसके बाद मैंने क्या किया, वान टू थ्री, यह नो कि दो चार छे, छे सलाइआ इसतरा डली, उसके बाद जब मेरी स्लाइस टार्ट होने लगी तो ये मैंने बढ़ लेगा फिर व Gl necesario में कम करती गई न इसका गैप आपस में दो के बात फिर यहां YEAH यह द hack only one मैंने दो स्वाइँ डाली इसके बद्सरी डाली फिर एक और बढ़ा लिया ठीक उसके बात फिर दो स्वाया या डाली एक-और बढ़ा लियां और यहां तक मैंने यहां तक बढ़ाने के बाद खत्म कर दिया क्योंकि यह मेरा इसका एक पांचा बन गया और इसकी टोटल लेंथ कितनी हुई है यह मैं आपको दिखा देती हूँ यह यहां से तकरीबन 7 इंच से थोड़ा सा ज्यादा बना है इसकी यह लेंथ है और यह पैटन कितने टाइम रिपीट हुआ है 1,2,3,4,5,6,7,8 एट टाइम यह पैटन है 1,1,2,3,4,5,6,7,8 एट टाइम यह पैटन रिपीट हुआ है अब इसी तरह मैं यह इदर एक स्टिच बढ़ा लूँगी वो कैसे मैं ऐसे गैप बनाने के बाद इसको लीव नहीं करूँगी धगा आके लेकिया हूँगी और एक दफार दबारा बना लूँगी यह मेरे एक के दो हो गए और बाकी मैंने उसी तरह पैटन को फॉलो करना है यह मीडल वाला मुझे सीधा बनाना है और यह तीन मेरे उल्टे होने है क्योंकि यह निया पैटन रिपीट होने लगा है उसका फर्स लाई है फर्स लाई में एक तीन एक तीन करके हम बनाते हैं तीन उल्टे फिर एक सीधा अब यहां तक जब मैं आउँगी फिर एक और बढ़ा लूँगी यह वाला स्टिच भी एक का दो कर लूँगी यह देखें यह मैं एंड पे आगी हूँ एंड पे उसी तरह यह मैं बनाऊंगी दागा पीछे करूँगी और एक नहीं प्राद मैं दो, चार, च्छे, आर्ट सलाइयों, और डालूँगी आर्ट सलाइयों के बाद फिर मैं एक इधर से और एक इधर से बढ़ा लूँगी, यह मैंने उसी तरह जैसे मैंने आपको बताया था बढ़ाते बढ़ाते यह वाला पॉम्ं при provided का लिया इससे पहले मैंने यह वाला रेडी किया था ठीक अब हमने इन यह दो मेरे पास बन गया है इन दोनों को जॉइन करना है वो कैसे करना है यह मैं आपको को एक तरफा तबारा रमाइंड करा दूं यह मैंने वान टू थ्री फोर के बाद एक बढ़ाया फिर वान टू थ हम मैंने यह करना है कि इस साइट पे मुझे दो स्टिचिज ऐसे डाल लेने हैं ऐसे वान एंड टू ओके तू स्टिचिज डालने के बाद यह मैं पूरी स्लाई उसी तरह करूंगी जैसे मैंने पैटन डालना है यह पैटन की फर्स्ट स्लाई शुरू होने लगी है वो कैसे कि यहां मेरे यह तीन होगे यह सीधा होगा यह दो मैं उल्टे बनाऊंगी वान उल्टा और यह फिर जाएगा अब तीन उल्टे होंगे एक सीधा होगा उसी तरह जो पैटन का तीन एक तीन एक मुझे डालनी होती है पेली स्लाई वो मैं उसी तरह डालूंगी तीन वान तीन उल्टे इसी तरह मैं डालते डालते यहां तक आजोंगी फिर मैं बनाते बनाते यहां तक आगई हो ठीक अब वान उवर यह तीन उल्टे डालने है एक फिर मैंने सीधा डालने होगे और आप आप यहने इसके साथ जाइन करने हैं सोरी 3 1 2 3 यहां मैंने 3 स्टिच डाल ले हैं यहां इधर मैंने 2 एड किये थे एंड पे मैं 2 एड करूँगी असूलन तो यहां 4 होने चाहिए लेकिन मुझे पैटर्न को भी तो देखना है ना पैटर्न अगर मैं 4 बनाओंगी तो एक एस्ट्रा स्टिच हो जाएगा पैटर्न ऐसे चलेगा नहीं ठीक ना इसलिए मैंने यहां पर एक बढ़ाए हैं एक या एक दो से कोई इतना फरक नहीं पड़ता होता कि और अगर एदर एक ज्यादा है तो इधर स्लाइब भी होनी है चले अब भी हम इसको उसी तरह यह मैंने सीधा डाला अब मेरे तीन आगे उल्टे डालेंगे इसको मैं त्री को त्री जो डाले हैं वह मैं उल्टे डालूंगी वान टू थरी यह मैंने उल्टे डाले यहां मैं कस लोती हूं ठीक है ना अब एक सीधा फिट तीन उल्टे उसी तरह ये पैटर्न के हज़ाब से तीन उल्टे एक सीधा इसी तरह ये मैं एक सीधा तीन उल्टे डालते डालते यहां तक आ जूँगी और यहां जब आओंगी यहां पिर मैंजे दो और स्टिच बढ़ाने है जी यह देखे मैं यहां तक आगी हूँ अब मैं यहां बनेगा मेरा तीन उल्टे वान टू थ्री उल्टे बनेंगे तागा पीछे यह होगा सीधा और यहां मुझे टू एड़ करने है इधर मैं ऐसे टू स्टिचिज और बना लूँगी वान एड़ टू अब यह टू मेरे यहां से उल्टे हैं जो इस साइट पर सीधे होंगे यह मेरे टू सीधे है यह उतर उल्टे हैं यह मैं सीधा करके बनाऊंगी उनको यह टू ओके यह एक उल्टा फिर तीन सीधे वान टू थरी एक उल्टा तीन सीधे टू यह उसी तरह पैटन जैसे मैंने इसकाया ना को यह की दूसरी स्लाई जा रही है जो सीधे है वह सीधे बना रही हूं जो इल्टे हैं वह मैं उल्टे बनाऊंगी ओके सारह मैं dusty बना करोंगी अब मेरी यह पैटन की दो सलाई डाल चुकी हो यह आपस में जूड़ भी चुका है ठीक है अब पैटन की वह थर्ट सलाई बार उसी तरह यह पैटन को रपीट करते चले जाना है यह मैंने यहां से मेरे दो उल्टे हैं और यह जो सीधा है ना इसको आम वह उसी तरह एक का तीन करूंगी ऐसे करूंगी यह करूंगी फिर तीन उल्टे आ जाएंगे टू एंड थरी ओके इसी तरह पी यह इसी तरह वह जैसे मैंने आपको यह पहले सिखाया पैटन उसी तरह यह सारी सलाई इस तरह डालनी है वह आपस उल्टे पे पर जो रॉंग है वो रॉं पैटर्र की साथ इसको बनाते हैं यह मैंने सारा इसी तरह पैटर्र को फोलो करते करते बनाते है इसको करने के बाद इसको बंद कर दिया है जैसे मैंने आपको यहां से दोनों को ज्वाइन करके यह किया थहा किтने पैंड Canvas pregn three four five six six pattern तक जब बनाया उसके बार नेक्स की तरफ टू स्लाइएं डाले के बाद मैंने बॉर्डर बनाना शुरू कर दिया बॉर्डर के बाद one two time ये ये चार स्लाइओं में ये बनाने के बाद फिर ये बंद हो गया अब इसकी यहां से लेंथ कितनी हो गई यह हम देखते हैं ये six quarter है six से थोड़ी सी ज्यादा है ओके ये देखिए six से यहां तक है थोड़ी सी ज्यादा और टोटल पजामी की लेंथ जो है वो मैं इधर से करती हूं तो ये इतनी है क्रीबन हाफ 13 से 13 के क्रीब कह लें आप 13 से अब इतना कहले थर्ट इतनी है 13 से थोड़ी सी ज्यादा अब इम इन दोनों पांच ओके वो ऐसे सी लेंगे ऐसे और ये ऐसे ऐसे करके ये सिल जाएगा ये मैं यहां से यहां तक सी हूंगी उके उसके बाद इन दोनों को मैं ऐसे सी लोंगी तो ये हमारा ट्रोजर रेडी हो जाएगा ये उपर से यहां से जब आप ये काफी फ्लेक्सिबल है ये देखे इजी ली बच्चे ने कर नैपी लगाई हुए है तो इजी ली इससे पहना जाएगा अब मैं यहां से सीना शुरू करूंगी यहां तक सी होंगी फिर उसके बाद ये सारा सीती हूं धागा स और इसी तरह एक-एक इसको हम बनाते हैं एक-एक इधर से एक इधर से उठाके इसको सीते चले जाएंगे यह से जी स्लाइग करते हुए इसकी ज़ूर केर करें कि जब आप पैटर्ण सी है तो यह बिल्कुल सामने-सामने हो इसी तरह मैं यहां तक इसको सी लेती हूं जी यह मैंने यहां तक सारा सीने के बाद यह दोनों लेग्स भी ऐसे इधर से ऐसे सी लिएं इधर से लिए किसी के य यह मेरा ट्रॉजर रेडी हो गया है यह काफी इस में फ्लेक्सिबिल्टी है इस लेग्स में भी काफी है अब पूरी अमीद करती हूं कि यह और तू जीरो से थ्री मन्त तक के बच्चे के लिए इंशाला पूरा होगा और अब है अगली बारी यहां पे डोरी लगाने अच दूर्चन अब बनाना है यह यह थीक लगता है क्योंकि पीछे से बच्चा ऐसा ज्यादा ठीक लगेगा यह फ्रंट ऐसे ठीक मैं इसको यहां से मैं इसका फ्रंट बनाती हूं जो हां से मैंने इस लाई किया है उसके लिए मैं क्या करूँगी धागे को काफी बिक साइज को मैं डबल कर्लेती हूं काफी जादा लेती हूं की आता है उसमें डोरी में करने के बाद इसको कुरोशिय के साथ मैंने इसको इसको सिंपल आप ऐसे भी करके इसको फिंगर कि ऐसे करो करने के बाद इस इदर से क्रोश्या लेकर इसको ऐसे नॉट कर लो ठीक अब ऐसे सिंपल चेन बनाते जाओ वहां जितना यह टू मैंने लिए थोड़ी सी मोटी चेन बन जागी ना अगर बन करती तो पतली चेन बननी थी क्योंकि इतना जूरी तो बांधना इतना टाइट तो होता नहीं है बाद थोड़ा सा स्पोर्ट देनी है टोजर को यह ऐसे एक करके इसकी ऐसे चेन यह देखो ऐसे चेन बनेंगी ना तो यह थोड़ी सी डोरी बन जाएगी मोटी डोरी अच्छी नहीं लगेगी मेरे ख्याल में यह इतने ही ना फोगी मैं बस इसी तरह चेन बनाते बनाते ऐसे इसकी डोरी बना लूँगी इतने ही साइज काफी होगी बहुत मोटी भी अच्छी नहीं लगेगी जी यह मैंने यह डोरी बना ली है सारी बनाते बनात अभी तो मैं आपको बताती हूं कि आप इसमें कैसे डालो यह मैंने सुई ली है बिक साइज की ऐसे तो क्रोशिया हुक से भी आप इसको कर सकते हो लेकिन मैं इसके ऐसे करने के इसमें डालने के बाद इस सुई को इसमें से ऐसे नकाल लेती हूं ताकि यहां पर निकले नहीं अब हम थोड़ी थोड़ी gap के बाद मैंने यह मड़ी मिडल की स्लाई है जो मैंने स्लाई की थी मैं यहां से शुरू करती हूं इधर से अब हम थोड़ी थोड़ी gap के बाद ऐसे नकलते हैं यहां यहां फिर इसमें डालके यह मैं ने दो के बाद डाला फिर मैं यह दो के बाद प्र करूंगी और वन्टू के बाद फिर नकाल लेती हूं ऐसे ऐसे करने के बाद ओकैर फिर वान टू के बाद इदर से डालूंगी वान टू कर ऐसे निकाल लेती हूं थोड़ी थोड़ी के बाद आप ऐसे न अंदाजे से कोई भी आप मार्जर रख लें कि आपने दो या तीन के बाद डालना जैसे भी करना है आप कर लें आपको लग रहा होगा कि मेरी रिकॉर्डिं और आज काल जैसे गर्मिया आ रही है तो काफी ब्राइट लाइट आती है वहां से और कलर कभी तेज लगता है कभी डल लगता है अब मैं कोशिश करूँगी कि मैं अपना टेबल किसी ऐसी जगा सेट करूँ यहां पे लाइट तकरीबन एक जैसी हो ताके जब बनाओं तो इतना इशू ना हो कलर का यह मेरी थोड़ी सी ऐसे छोटी डोरी बनी है आप कोशिश कीजिएगा कि आपकी डोरी थोड़ी सी बड़ी बने मैं भी इसको अभी तो मैंने बना ली थी तो आपको दिखाने के लिए मैं ऐसे ही डाले लग मैं भी इसको थोड़ा सा बड़ा ही बनाऊंगी दो दो के बाद ऐसे अबने करने के बाद यहां नकाल लेती हूँ ठीक यह और यह दहगा मैं कर देती हूँ यहां से कट यह देखे यह मेरा ऐसे खुल गया ओके लेकिन डोरी कम असकम थोड़ी सी हो ताकि हम उसको अच्छी सी नौट बना सके इसको मैं तीन चार दफ़ा ऐसे कर लेती हूँ वोग्ए अगर तो गर्ल हो तो बीड वगएरा लगा दो लड़कों के इतने अच्छे नहीं फिर बीड लगते और बच्चीयों के जिए तो बहुत ज़़ा ओप्शन्स होती हैं आप बो लगा कुछ भी लगा दो लड़कों को फिर तरह थोड़ा सौन में लड़कों का एसास होना चाहिए ना लड़के होने का वो करना पड़ता है तो बस इसी तरह आप इसको बीड लगाने की जो नहीं है इसी तरह तीन-चार दफा मोटी सी नोट कर ले और करने के बाद इसको ऐसे दे काट तो और अगर थोड़ी सी बड़ी होना तो यह अच्छी सी यहाँ पर बो बन दे बहुत बड़ी भी ना रखिएगा बढ़ थोड़ी सी ऐसे ओके तो यह मेरा उसका त्यार हो गया ट्रोजर कह ले या पजामा कह ले अमीद करती हूँ आपको यह समझ भी आया होगा और आप इसको लाइक भी करोगे और ट्राइब भी करोगे इन्शाला इसके बाद इसके मैं बूट बनाऊंगी और यह मेरा पुरा सैटोर टू थ्री साइब बेबी बाई का रेड़ी हो जाएगा तो चले इन्शाला अगली वीडियो में मिलते हैं उतली दिर के लिए जाज़त दे अल्ला हाफीज